आप सभी को नमस्कार। हमारे शरीर में पांच कर्म इंद्रियां तथा पांच ज्ञान इंद्रियां हैं। इन दसों इंद्रियों में से सर्वश्रेष्ठ कौन है तथा इन दसों इंद्रियों के देवता कौन कौन हैं? इन्हीं प्रश्नों को लेकर भृगु गोत्रीय विदर्भ के पुत्र वैदर्भी ने अपने गुरु पिप्पलाद से प्रश्न किया। उसके बाद महर्षि पिप्पलाद ने एक कथा के माध्यम से इस प्रश्न का समुचित उत्तर वैदर्भी को प्रदान किया। पूरी कथा क्या है, आइए इसे प्रश्नोपनिषद कथा श्रृंखला के इस दूसरे भाग में सुनते हैं। जब कत्य के पुत्र कवंधी ने अपने प्रश्न का समुचित उत्तर प्राप्त कर लिया तो उस शाम उसके सभी मित्र अपने अपने आश्रम में जाकर प्रसन्न चित्त हो बहुत ही आराम से शयन करने लगे। अगले दिन सुबह पिप्पलाद मुनि ने भृगु गोत्रीय विदर्भ के पुत्र वैदर्भी को बुलाया और उसे भी सामने बैठने का निर्देश देते हुए कहा, वत्स वैदर्भी, मैं जानना चाहता हूं कि तुम्हारी मानसिक व्याधियां दूर हुई या नहीं हुई। वैदर्भी ने विनम्र भाव से हाथ जोड़कर कहा, पूज्य गुरुदेव, इस संसार में ऐसा अभागा प्राणी कौन होगा जो इतने दिनों तक आपके चरणों के समीप रहकर भी मानसिक व्याधियों का शिकार बने। मेरा मन अब इंद्रियों को साथ लेकर पहले की तरह मुझे परेशान नहीं करता। उस पर बुद्धि का पूरा नियंत्रण है। अब मुझे तर्क या वितर्क या संदेहों के जाल में बहुत कम फंसना पड़ता है। निश्चय ही यह सब आपकी संगति का महान फल है। महात्मा पिप्पलाद ने बड़ी देर तक वैदर्भी की बातों पर विचार कर लेने के बाद उससे पुनः पूछा, वत्स वैदर्भी, तुम्हें अब क्या जानना शेष है? तुम्हारे मन में जो कुछ संशय या वितर्क हो उसे तुम मुझसे पूछकर दूर कर सकते हो। वैदर्भी बोला, पूज्य गुरुदेव, मैं जानना चाहता हूं कि पृथ्वी, जल, आकाश, अग्नि और वायु ये पांच महाभूत, नेत्र आदि पांचों ज्ञानेंद्रियां, वाणी आदि पांचों कर्मेंद्रियां तथा मन और प्राण, इन सब तत्वों के कितने देवता हैं जो प्राणी के शरीर को धारण करते हैं? उन समस्त देवताओं में से कौन कौन से इसे प्रकाशित करते हैं और उनमें श्रेष्ठ कौन है? वैदर्भी के प्रश्न को सुनकर महात्मा पिप्पलाद मुस्कुराए और थोड़ी देर तक चुप रहने के बाद बोले, वत्स, यह सब देवता पृथ्वी, जल, आकाश, अग्नि, वायु, वाणी, मन, नेत्र और श्रोत अर्थात कान हैं। यह सभी मिलकर प्राणी के शरीर को धारण करते हैं तथा सब परस्पर के सहयोग से ही इसे प्रकाशित करते हैं और इनमें श्रेष्ठ प्राण है। इस प्रसंग में मैं तुम्हें एक छोटी सी कहानी बतला रहा हूं जो बड़ी मनोरंजक है।
एक बार इन सभी इंद्रियों में परस्पर बड़ा ही झगड़ा उठ खड़ा हुआ कि सबसे बड़ी कौन इंद्रिय है। सब अपने अपने को बड़ी और दूसरी को छोटी बताने लगे। आंख को अपनी शक्ति पर बड़ा नाज था। उसने ऐंठते हुए कहा, तुम सब मेरे ही भरोसे पर अपना अपना काम करती हो। यदि मैं एक क्षण के लिए भी बैठ जाऊं तो सारा शरीर निकम्मा और व्यर्थ बन जाएगा। वाणी ने गरजकर नेत्र आदि सभी इंद्रियों को चुप रहने का आदेश देते हुए कहा, मेरे बिना तो एक क्षण भी काम नहीं चल सकता। मैं आंख, कान इन सभी इंद्रियों के अभाव में शरीर को धारण किए रह सकती हूं। कान ने खड़े होकर वाणी को संबोधित करते हुए कहा, वाणी रानी, तुम सब कुछ चिल्ला चिल्ला कर क्या कर सकती हो यदि मैं तुम्हारी सहायता न करूं? मेरे बिना तुम सबका अस्तित्व खतरे से बाहर नहीं होगा। मन अभी तक सबकी बातें चुपचाप सुन रहा था। उसे इन क्षुद्र इंद्रियों की बातें अब और सुनना कठिन लगने लगा। अपनी सहज अकड़ से गंभीरता प्रकट करते हुए वह बोला, इंद्रियों, तुम सब तो मेरे वाहन स्वरूप हो। अपने इशारे पर जहां चाहूं तुम्हें नचा सकता हूं। तुम सब में अब इतना भ्रम फैल गया है कि मेरे सामने इस तरह की उलझुल बातें बक रही हो। मेरा नियंत्रण यदि तुम सब पर से एक क्षण के लिए भी हट जाए तो तुम सब निकम्मी और बेकार बन जाती हो। नेत्र, तुम में जो सब कुछ देखने का गर्व समाया हुआ है वह दूसरा कुछ नहीं, केवल मेरी इच्छा है। मैं यदि चुप रहूं तो तुम खुले रहकर भी कुछ नहीं पकड़ सकते। कान भाई, तुम तो नेत्र से भी गए गुजरे हो। देखते नहीं, जब सोते समय मैं तनिक देर के लिए विश्राम करने लगता हूं तो तुम खुले रहकर भी कुछ नहीं ग्रहण कर सकते। वाणी रानी, मेरे सहयोग के बिना तो तुम्हारी कोई पूछ नहीं हो सकती है। लोग तुम्हें पागलों का प्रलाप कहकर अपमानित कर देंगे, ठोकर मिलेगी। जो तुम्हें अपनी मृदुता और योग्यता का घमंड है, सो वह भी मेरे ही सहयोग का फल है। मन ने इस तरह अपनी गंभीर मुद्रा से थोड़ी देर के लिए सभी इंद्रियों को चुप तो करा दिया, पर यह चुप्पी थोड़ी ही देर में फिर टूट गई। वाणी ने गरजते हुए फिर कहा, मन भाई, तुम्हारी क्या सत्ता है? तुम तो हम सबों पर आश्रित हो। यदि हम सब तुम्हारा सहयोग करना छोड़ दें तो तुम एक क्षण भी अपना व्यापार नहीं चला सकते। मुझी को लो, यदि मैं तुम्हारा सहयोग करना छोड़ दूं तो बताओ कि तुम अपनी अभिलाषा किस तरह प्रकट कर सकते हो। अविवेकी चंचल मन मान गया। वाणी की धाक उस पर सदा के लिए जम गई। पर इसका परिणाम यह हुआ कि वाणी ने सभी इंद्रियों को धता बताना शुरू कर दिया। नेत्र, कान आदि शक्तिशाली इंद्रियां वाणी के विरोध में अपने तर्क पेश करती रहीं। झगड़ा बढ़ता गया और उग्र से उग्रतर बन गया। आखिरकार उन सबको पंचायत कराने की बात माननी पड़ी। सब मिलकर महान शक्तिशाली प्राण के दरबार में गईं।
प्राण उनकी इस मूर्खता पर मुस्कुरा रहे थे। उन सबकी फैसला करने की प्रार्थना सुनकर प्राण ने कहा, हे इंद्रिय वृंद, तुम सब में जिसके न रहने से शरीर व्यर्थ हो जाए वही सबसे बड़ी इंद्रिय है। मैं जानना चाहता हूं कि तुम सब में से कौन अपने को सबसे बड़ा मानता है। वाणी अपनी सहज अकड़ को अभी भूली तो नहीं थी, गरजते हुए बरस पड़ी, सौम्य, मेरे न रहने पर इन सब की जो दुर्दशा होगी उसे आप स्वयं देखें। मैं एक वर्ष के लिए इन्हें छोड़कर जा रही हूं। इतने दिनों तक मेरे कारण इन्होंने जो आनंद उठाया है वह मेरे चले जाने पर मालूम होगा। यह कहकर गर्व में भरी वाणी प्राण के दरबार से इंद्रियों को छोड़कर चली गई और सब की सब इंद्रियां मूक शरीर में पूर्वतः कार्य संपादन करती रहीं। थोड़ी देर तक शरीर को कुछ असुविधा जरूर हुई, पर इतनी नहीं कि उसका अस्तित्व खतरे में पड़े। धीरे धीरे वाणी के अभाव को शेष इंद्रियों ने प्राण और मन के संयोग से पूरा कर दिया और शरीर का व्यापार सुगमता से चलने लगा। एक वर्ष बाद वाणी इस बड़ी आशा से भरी हुई शरीर में वापस आई कि चलते ही सब इंद्रियां उसका स्वागत करने दौड़ पड़ेंगी, विशेषकर मन तो उमड़कर लिपट ही जाएगा। पर यहां तो कुछ दूसरा ही दृश्य था। उसने देखा कि चारों ओर सब इंद्रियां उस पर व्यंग कस रही हैं। उसके वापस लौटने पर स्वागत की तो कौन ही कहे, किसी ने सीधी बातें भी नहीं की। उसका गर्व तो गलकर नष्ट हो गया, पर उसकी निर्लज्जता अभी गई नहीं थी। बनावटी ढंग से मुस्कुराते हुए वह बोली, भाइयों, मेरे न रहने पर तुम सबकी खूब दुर्गति हुई होगी। मैं देख रही हूं कि तुम सब बहुत निर्जीव और निश्चेष्ट बन गए हो। निश्चय ही मेरी अनुपस्थिति में तुम सब मृतक के समान हो गए हो। इंद्रियों ने समवेत स्वर में उसे उत्तर दिया, वाणी बहन, तुम्हारे न रहने से हमें तनिक सी असुविधा पहले हुई जरूर थी, किंतु मृतक होने का तो कोई प्रश्न ही नहीं रहा। थोड़े दिनों के बाद हम सब मिलकर तुम्हारा काम भी पूरा करने लगे। विशेषकर मन ने तो तुम्हारी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति हम सबों से करा ली। यदि तुम दो चार बरस की कौन कहे, दस बीस बरस भी ना रहो तो शरीर का कोई अनिष्ट नहीं होने पाएगा। इंद्रियों से यह बातें सुनकर वाणी की मुखरता और कृत्रिम मुस्कुराहट भीतर ही भीतर विलीन हो गई। वह निसंग सी चुपचाप बैठकर अपने किए पर पछताने लगी। अंत में महान शक्तिशाली प्राण ने कहा, इंद्रियों, तुम सब अज्ञान के अंधकार में भटक रही हो। मिथ्या अभिमान में पड़कर तुम सब अपनी रही सही प्रतिष्ठा को नष्ट मत करो। मैं ही अपने को पांच भागों में बांटकर इस शरीर में सर्वत्र व्याप्त रहता हूं। इस सारे शरीर का नक्शे लेकर शिख तक मैं ही धारण करने वाला अकेला प्राण हूं।
प्राण की बात इंद्रियों को बड़ी अटपटी और अविश्वास के योग्य लगी। विशेषकर मन और आंख को तो बड़ी झुंझलाहट हुई। प्राण को इंद्रियों के इस भीतरी अविश्वास का पता लग गया। उसने कहा, मैं अपनी बात की प्रतीति दिलाने के लिए शरीर से बाहर जा रहा हूं, तुम सब मिलकर इसे धारण करो। ऐसा कहकर प्राण अपने समस्त रूपों के साथ शरीर से बाहर निकल गया। फिर तो इंद्रियां बहुत सचेष्ट होकर भी शरीर को तनिक देर के लिए भी संभाल नहीं सकी। मन की सारी इच्छाएं, आंख की सारी चेष्टा और कान आदि की सारी क्रियाएं निष्फल रहीं। प्राण के साथ ही उन सब का स्पंदन जाने कहाँ विलीन हो गया। थोड़ी देर तक सारा शरीर निश्चेष्ट, निस्पंद और निसंग पड़ा रहा। आंखें खुली हुई हैं पर रूप ग्रहण की शक्ति उनमें नहीं है। कान खड़े हैं पर समीप में होने वाले शब्द का उनसे कोई मतलब नहीं है। मुख पर मक्खियां भिन भिना रही हैं पर न तो वाणी में निषेध करने की शक्ति है और न ही हाथों में उठकर उन्हें उड़ाने की इच्छा है। इस प्रकार थोड़ी देर तक शरीर के पड़े रहने के बाद प्राण वापस चले आए। उनके प्रवेश करते ही सब इंद्रियां भी अपने आप को प्राप्त हुईं। हाथ ने उठकर मक्खियों को दूर किया, वाणी ने अपनी व्यथा को प्रकट करते हुए उफ का उच्चारण किया और मन ने अपनी इच्छा से शरीर को उठाकर पैरों पर खड़ा कर दिया। इस प्रकार इंद्रियों ने यह समझ लिया कि इस शरीर में सबसे प्रधान कौन है और किनका कितना महत्व है। वाणी ने तो अपनी भूल स्वीकार कर प्राणों की विशेष विनती की। इतना कहने के बाद पिप्पलाद मुनि बताते हैं कि हे वत्स, इस प्रकार इस निखिल ब्रह्मांड में प्राण ही एकमात्र सर्वशक्तिमान है। यही प्राण अग्नि रूप से प्रज्वलित होता है, सूर्य रूप से समस्त जगत में प्रकाश फैलाता है, इंद्र रूप से प्रजा का पालन एवं असुरों का विनाश करता है, मेघ रूप से वृष्टि करके सारी प्रकृति को शांति देता है, सात प्रकार के वायु रूप में सृष्टि चक्र को गतिमान बनाता है और चंद्रमा के रूप में समस्त अन्न एवं औषधियों को जीवन दान देकर स्निग्धता बरसाता है। इस विनाशी विश्व में सत व असत, स्थूल व सूक्ष्म कुछ भी पदार्थ तुम देख रहे हो, सबका एकमात्र कारण यही प्राण है। वही सबको धारण करता है। उसी का नाम अमृत व अविनाशी भी है, क्योंकि वह न तो कभी मरता है और न कभी विनाश को प्राप्त होता है। यहाँ पर प्राण से आशय आत्मा से लगाया जाना चाहिए। हे तात, हाथ, पैर, नेत्र, श्रोत्र आदि जो भी इंद्रिय ग्राम व शरीरस्थ देवता हैं, वे सब उसी प्राण के अनुगामी हैं।
जिस प्रकार मधु के छत्ते से मक्खियों की रानी उड़कर जब चली जाती है तब सबकी सब मक्खियां भी उसी के पीछे उड़ जाती हैं, और जब वह आकर बैठती है तब सब आकर बैठ जाती हैं। उसी प्रकार इस शरीर से प्राण के चले जाने पर यह सभी इंद्रियां भी चली जाती हैं और स्थित रहने पर स्थित रहती हैं। रथ के पहिए की धुरी में जिस तरह सब अरे आकर स्थित हो पाते हैं, उसी प्रकार इस प्राण में समस्त चराचर जगत स्थित है। संसार में स्थित स्थूल पदार्थ ही नहीं, वरन ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद आदि में जो ज्ञान की चर्चा की गई है वह सब भी इसी प्राण के आधार पर प्रतिष्ठित हैं। संसार में जो कुछ भी यज्ञ याज्ञ आदि कर्म एवं कांड के जाल बिछे हुए हैं, ब्राह्मण क्षत्रिय आदि का रूप धारण कर उन सब को करने वाला यह प्राण ही है। वत्स, अब मैं समझता हूं कि तुम्हारे मन में शरीरस्थ देवताओं की स्थिति के बारे में जो संदेह रहा है वह दूर हो गया होगा। प्राणों की महत्ता के बारे में यदि तुम्हें अब भी कुछ संदेह बना हो तो मुझसे पुनः पूछकर उसको दूर कर सकते हो। वैदर्भी के निश्चल हृदय में प्राण विद्या के इस शुभ प्रकाश की किरणें अटखेलियां कर रही थीं और संदेह के बादलों का कहीं कोई पता भी नहीं था। उसने हाथ जोड़कर विनीत स्वर में कहा, गुरुदेव, प्राण की महत्ता और शरीरस्थ इंद्रिय देवताओं की अवस्थिति और प्रतिष्ठा में अब मुझे तनिक भी संदेह नहीं रह गया है। सचमुच वैदर्भी को अब इस चराचर जगत के बारे में कोई जिज्ञासा शेष नहीं थी। उसने अपने कुश के आसन से उठकर गुरु के चरण रज को अपने सिर और आंखों से लगाया और उनकी आज्ञा से अपने कुटीर को वापस हुआ। वहां अन्य साथी उसकी उत्सुक प्रतीक्षा में विह्वल हो रहे थे। वहां पहुंचकर उसने गुरु की बताई हुई प्राण विद्या का पूरा व्याख्यान अपने साथियों को सुनाया। उस समय उसके मानस में पूर्ण संतोष का समुद्र उमड़ रहा था और सुंदर मुख पर शांतियुत सुप्रसन्नता की रेखाएं नाच रही थीं। तो प्रश्नोपनिषद कथा श्रृंखला के दूसरे भाग में हमने आत्मा के महत्व के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसके तीसरे भाग में हम आत्मा कहाँ से आती है और उसके बाद कहाँ को जाती है, इस गूढ़ प्रश्न को कथा के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे। आज की कथा यहीं पर समाप्त होती है। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली प्रस्तुति के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।